स्टेम्वेट विदियो लो जेंकिन्स पोर्ट नंबर नी यहला चेंज़ यहला चूता है सो ममोलगे जेंकिन्स मनक्को डीफ़ल्ट का रन्ने येथि पोर्ट नंबर 8080 आए ये, सो इकले जोसते, सो जेंकिन्स रन्ना वुथन नंबर 8080 इथा default port लोगें, सो इनकेंग चेंगेंच, so Jenkins रुन उटों अपिडे मनम दीनी चेंगेंच, so एला port number चेंगे याला सुर्था, so जो खेंगेंच, so already नाक्को instance रुन उट्टोंदी, Jenkins server रुन उटोंदी, so नेनक्ट आउन उन्नाँ, okay, so VMTudes user जोगी नाईए, जो इकर चुज़ते हम इरू टर्मिनल कंटेंड जनकिन्स सार्वार के जो इकर मनम फस्स्ट एम चेयारंटे जो चेंग डिरेक्ट्ट्री तो उसर उसर फोल्डर लोग वेला उसर जो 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 इंकिन्स होम डिरेक्ट्री विचियल सी useful सुमान Sounds सो मनें थेलती होनोगी USR-Lib बढ़ी, सो मने यहीं फोल्डरलोक क्यों वेल्लावाने सो इकड़ूम इको systemDN इस फोल्डर हम धो सो इस्टमDN SYSTEMDN K okay, सो team लोक क्यों लोक locks so change directory to system okay सो इकड़ं इको चाला सरीसे सन्नी रन्न्ना ओत् conspirmay iedereen जनकिन्स सर्वीस पाइल दांट लो मनं पोर्टनमर चेंग जाया सो सर्वीस पाइल मनों सो इलायना चूडचू लेधक चालला उन्नाए कवड़े मनं फेल्टर चेसकोच लाँ ls-l jenkins अनेसी इलाई बच्चू इलायच राँटे मीको सर्वीस अनेद मीकोस्त्तुन मनों इदी सर्वीस नेम तो इई फाइल मनों मोडिफाई चेया इपको नीन्न sudo vi jenkins.service .services अनुमाट चेस्टू इपकड़न इए configuration file रिके वच्छाम मनों इकड़ में चला उन्तुम्नी मीरु सर्चेस कॉल्ड पोर्टन जपी सर्चे शिफ्ट कोलन फार्वोड स्लाश पोर्टन इच्छारंटे इकला सर्चेस्ट इजी होतुन। मानों स्क्रोल डाउन चेयालंटे चना टाइम बड़तुन। इंदे कंड़ी configuration files चाला data उन्पग्देग्ण। मीरु स्क्रोल चेयालंटे लाइक कीबोर्ट लो मी अपन डाउन आरो सिस्क्रोल चेयालंटे चाना टाइम बड़तुन। सो इननी इल्ला सच्चेस्त्राँ इख़्यisch? इखेड़ समूर्टने रहना टाउनटे . इप्ड़ेत्व लोट्विते लोम्न डाउनटे डurallyस्यरोा टोड उन्पंप्प्र सिस्च्चन टोंप्री सक्क्रोलोneg boats होमि होग्तिता दनी दोर्फोलोग सीट मैंडिसरू ecos今ा म militar ओस्योंतरThe okay so escape shift colon wq save and fit so save json so the configuration file so the changes changes apply so my name is sudo systemctl restart jenkins.service okay okay so then restart okay so it is jenkins service restart so this command systemctl and if you look at the warning source configuration file dropped jenkins server changed on disk okay so we will run this command okay systemctl demo reload okay demo is back down systemctl demo reload okay so it is done so configuration file port number changes restart so now we will run this command so here we will run this command port number changes jenkins already run this command port number 8080 run this command okay so this command systemctl so restart jenkins restart jenkins okay jenkins service okay so so okay so okay so okay so see jenkins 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 jenkins